Hi honey bees welcome to coffee bee बात करेंगे सबा टबा जबा के व्लॉग के बारे में। अच्छा जी, चाँद रात का जो व्लॉग है लेटेस्ट वाला, उसके बारे में, ठीक है? मुझे एक बात समझ में नहीं आती कि ये रसगुल्ली जो है, उसको क्या मज़ा आता है अपने पति को उस उसके पति के जिस्म की नुमाइश करके, जैसे कि मैडम कर, कहती है ना, मुझे नहीं करनी जिस्म की नुमाइश तो ये अपने पति के जिस्म की क्यों नुमाइश करती रहती है? मतलब ये जो बनियान रहता है खाली वो पहना होता है और बैक साइड दिखा देती है, जैसे वहीं पे फोकस करके कि भाई देखो देखो ऐसा। भाई खुद देखा करो, ये सब दूसरे लोगों को दिखाने वाली चीज़ें हैं क्या? हाँ वैसे तो भाई इसके लिए क्या ही बड़ी बात है, जो खुद you know Ramadan के महीने में अपना वो सब प्रूफ के साथ दिखा रही थी कि देखो रात में गुटकू ने ये टी शर्ट पहनी थी और अभी हम पहन रहे तो ये सब दिखा दिया तो ये क्या ही जो है बड़ी बात है, ये सब दिखाना है ना, पति को बनियान में दिखाना कौन सी बड़ी बात है। अच्छा जी, ये जो है भालू अप्पी का अगर भाभी के साथ कंपैरिजन किया जाए तो भाभी ने भाई ठीक है, भाभी लाख बुरी सही, लेकिन कभी ये सब नहीं दिखाया, ये ऑन स्क्रीन रोमांस करना ये सब नहीं दिखाया, खाली भाभी और भाई तो स्टार कपल हुआ करते थे, लेकिन ऐसी नालायक वाली हरकत नहीं कि जैसे टाटू करती है है ना, लाख बुरे सही लेकिन ये सब नहीं करते। अच्छा जी, एक और बात आपने नोटिस करी, ये टाटू ने पूरा गिव अप कर दिया है। वो जो एक वीडियो बनाया था ना कि फ्रेंड्स हिजाब आपकी फैशन के लिए नहीं है, आपने अगर नोटिस किया होगा वो किचन में कुछ बना रही थी अपने, तब उसने वो जो दुपट्टा है कैसे लपेटा है, खाली ऐसा कि बाल ढके उससे, बाकी कुछ नहीं। अगर आप हिजाबी लड़कियों को देखोगे, उसके घर पे मेहंदी लगाने आई थी एक जो लड़की थी, इकरा की क्या नाम था उसका, इरम, इरम, हाँ इरम, आप उसको देख लो, वो प्रॉपर हिजाबी लड़की है, किस तरीके से उसने अपना पूरा जो है सब चीज़ें करी है और अच्छे तरीके से, है ना, सब चीज़ें उसकी जो है कवर अप है, तो वो हिजाबी लड़की है। ये भालू अप्पी जो है उसको खाली बनाना था। देखो ये ना बहुत शानी है। 2020 में ना क्या हो रहा था कि भाई एक तो 30 तक तो पहुंच गई थी, तो उसको एक, वो वो होता ना कि भाई कुछ नहीं कर पाई, कुछ नहीं कर पाई, प्लस कोविड का टाइम था तो सारे एक्टर्स भी घर पे बैठ गए थे, तो उसका तो सपना टूट ही गया था। उसको ना एक्ट्रेस बनना था स्टार्टिंग में, वो जो मेकअप हुआ ना उसका कि भाई वो मस्त से हटवा दिए, प्लस ये टूटा हुआ दांत लगवा दिया भाभी ने, प्लस मोटी से वो पतली हो गई, तो ये सब मेकओवर वो टीवी में डेब्यू करने के चक्कर में किया था, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया क्योंकि वो कहीं से भी एक्ट्रेस बनने की तो भाई मुझे नहीं लगता काबिल है, क्योंकि उसकी हाइट एक तो एकदम कम है भाई, प्लस फीचर्स भी होते हैं एक्ट्रेस के जो कि भाई ठीक है सावली भी होती है लेकिन फीचर्स अच्छे होने चाहिए। तो इसके फीचर्स मुझे लगते हैं रसगुल्ली में इसीलिए बोलती हूँ क्योंकि रसगुल्ला टाइप है, गोरी चिट्टी है, लेकिन फीचर्स कोई भी ऐसे जैसे निखर के नहीं आते। इसकी जो भाभी थी उसके अपने टाइम पे भाई ठीक थी, वो फीचर्स वगैरह सही थे, उसकी आईज़ वगैरह अच्छी है, प्लस नाक ठीक था, सही था, थोड़ी वो भी सावली थी बट फीचर्स बड़े अच्छे थे उस टाइम पे। अभी भी अभी तो मैडम ने अपना सत्यानाश कर रखा है। अच्छा जी, इसके लिए जनाब को ब्लेम किया जाता है कि जनाब की वजह से ऐसी हो गई है, क्या हाल कर दिया है। <laughs> मुझे हंसी आती है भाई, जनाब की वजह से नहीं हुई मैडम, मैडम ने खुद ने एक नैरेटिव सेट करने के लिए अपना ऐसा हाल बना रखा है।
डाउन टू अर्थ सेलिब्रिटी वाला प्लस जो जिस ऑडियंस को प्लीज़ कर रहे हैं कि भाई उनको ऐसा लगे कि वाह ये तो बिल्कुल हमारे जैसी है मिडिल क्लास टाइप तो उनको प्लीज़ करने के लिए मैडम ने अपना खुद का ऐसा हाल बनाया प्लस इन फ्यूचर अगर कल को जनाब थोड़े से भी उधर उधर हुए तो मैडम के पास तैयार है अपना हथियार <laughs> कि भाई देखो मैं क्या थी क्या बना दिया। तो मैडम बड़ी चालाक है जी। जनाब को या तो शर्मिली जी को उसको रोकना टोकना होता था तो वो उनको तभी रोक देते थे। शादी के बाद देखो मैडम के बहुत सारे वीडियोस अभी भी अवेलेबल है जहाँ पे जनाब मैडम ये रसगुल्ली सब गए और जनाब उनको टीज़ कर रहे हैं कि ये अपना जो है पैंट पहनना भूल आई है। प्लस वो एक अवार्ड फ़ंक्शन में भी गए थे जहाँ पे उन्होंने ब्लैक कलर की साड़ी पहनी ऑफ़ शोल्डर। तो अगर जनाब या शर्मिली जी को कपड़ों से तकलीफ़ होती तो तभी उनको रोक देते थे, ऐसा तो नहीं था। हाँ जनाब को ट्रस्ट इश्यूज ज़रूर थे। जब मैडम का शो आता था आपको पता ही होगा कोविड के टाइम पे, तब जनाब सेट पर पहुँच जाते थे। मैडम को जो है इधर उधर नहीं होने देते थे, या तो चंगू मंगू जो है उनको वो जाते थे। तो ट्रस्ट इश्यूज थे but I don't think so कि कपड़ों को लेकर उनको कभी भी कुछ दिक्कत रही है। ये जो है ना, ये महान मक्खी मैडम जो है वो आदर्श बहू का नैरेटिव सेट करने के लिए ये सब करती रहती है। तो जनाब मुझे नहीं लगता कोई ऑब्जेक्शन होगा जनाब को कपड़ों को लेकर। सेम टाटू के साथ भी था कि टाटू जो है वो भी पहले तो भाई एकदम वैसे वेस्टर्न आउटफिट पहनती थी और सब रील्स वगैरह बनाती थी, शायरियाँ करती थी। शायरियाँ मैंने देखा, मैं तो भाई साहब शायरियाँ करती थी। प्लस टिकटॉक में तो ये ना कुक बनी हुई थी भाई, रेसिपी शेयर करती थी, तो तब इसको खाना बनाना आता था, सब चीज़ें आती थी। इनफैक्ट ये ना नाटक करी थी जब मौदा में शादी करके गई ना, तो ये ऐसा दिखा रही थी कि इसको मिक्सी चलाना नहीं आता है, जबकि आप उसके ओल्ड वीडियो देख लोगे ना तो उसने मेयोनीज कैसे बनाते हैं वो सिखाया है, तब वहाँ पे तो उसको आती थी बखूबी मिक्सी चलाना। नाटकबाजी करना कोई टाटू से सीखे। अच्छा जी, तो टाटू भी कुछ कम नहीं थी। तो मैं ये कह रही थी कि जब कोविड आया ना तब टाटू को समझ आ गया कि भाई भाई भाभी के तो खुद के वांदे हैं, भाई के स्पेशली खुद वांदे हैं, एक्टिंग उनको नहीं मिल रही तो मुझे तो वो क्या ही जो है एक्ट्रेस या स्टार बना पाएंगे। तो मैं आ, काम करती हूँ, व्लॉगिंग में ही आ जाती हूँ। लेकिन व्लॉगिंग में भी देखो कुछ तो ऐसा करना पड़ेगा ना कि लोगों का ध्यान खींचे तुम्हारी तरफ। तो ध्यान कैसे खींचे, ऐसी तो कोई स्किल नहीं थी कि भाई उसको अच्छी सिंगिंग आती है या तो अच्छी कुकिंग आती है या तो कोई ऐसी स्किल नहीं है जिसके थ्रू जो है वो ऑडियंस को अट्रैक्ट कर पाए। तो कौन था सबसे पहले? भाई और भाभी, कि भाई वो दोनों एक्टर और एक्ट्रेस हैं। प्लस अगर खुद को रेलिवेंट रखना है तो खुद को भी तो कुछ करना है, तो टाटू में स्किल तो पहले से ही नहीं है। बच्चे को भी देखना है तो कौन बच्चे के नाम पे पिज्ज़ा नान उनको ले आए, तो ये भी एक प्लस पॉइंट हो गया कि भाई वो चिल्ड्रन ऑडियंस जो है वो भी अट्रैक्ट होगी। प्लस ये जो भाई भाभी उनके जो शोज़ है ना, अभी जो पुराने शोज़ होते हैं जैसे कि हमारे बालिका वधू या बहुत सारे ऐसे शोज़ हैं वो आजू बाजू जो है कंट्री वगैरह में टेलीकास्ट होते रहते हैं। अब तो उस टाइम पे उनकी वहाँ से भी ऑडियंस अट्रैक्ट होगी भाई भाई भाभी के चलते।
तीसरा कि अगर खुद के दम पे कुछ करना है या लॉन्ग रन में सब नाटक चलाना है तो क्या करना पड़ेगा? तो क्या एक, एकमात्र क्या कारण था उसके पास? हिजाब का। उस टाइम पे बहुत सारी प्रॉब्लम भी चल रही थी और इसने ना उस आपदा को अवसर में तब्दील करने का डिसाइड किया था। कर्नाटक में चल रहा था कि पता नहीं, मुझे एग्जैक्ट तो याद नहीं है, लेकिन कहीं पे तो ये इशू चल रहा था। हिजाब को लेकर बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी हो रही थी कि भाई आप you know हिजाब को लेकर बहुत ज़्यादा विवाद चल रहे थे, तो विवाद पे तो नहीं जाते, बट इस नालायक ने क्या करा, आपदा को अवसर में बदलने का डिसाइड कर लिया। इसने एक वीडियो रिलीज़ कर दिया माई हिजाब स्टोरी, जहाँ पर ठीक है भाई तुम्हारा बिलीफ है, तुम्हें अगर ऐसा करना है तो कोई दिक्कत नहीं है, बट इसने क्या किया, दूसरी लड़कियों को डिग्रेड किया कि भाई फ्रेंड्स बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो कि शादी होती है तो हिजाब निकाल देते हैं, बहुत सारी लड़कियाँ ऐसी होती है सिर्फ फैशन के लिए करती है, तो मैं उन सबको मैं ऐसा नहीं करना चाहती थी, मैं मेरा ऐसा था कि अगर मैं हिजाब कर रही हूँ तो मैं प्रॉपरली करूँगी, दुपट्टा हो, सब कवर अप किया हुआ हो, मेरा हाथ ना दिखे। तो फ्रेंड्स हिजाब आपकी फैशन के लिए नहीं है, अगर आप कर पा रहे हो तो ही करो, वरना फैशन के लिए ना करो। इतनी बड़ी नालायक है ये, खुद ने शादी के दिन ही जो है हिजाब वगैरह निकाल दिया। उसके बाद तो भाई खाली वही है कि अपने गंदे बाल छुपाने के लिए। हाँ इसके बाल भी बहुत कमज़ोर है, प्लस टकलापन है थोड़ा सा, पीसीओडी के चलते शायद से, उसके मजाक नहीं उड़ाते। देखो भाई बहुत सारे के उनकी मम्मी को देखकर समझ आता है कि भाई उनके हेयर जो है शायद से ऐसे ही है, जेनेटिक्स उनके जेनेटिक्स ऐसे ही है, तो जिस वजह से उनके हेयर ऐसे है, तो कोई बात नहीं है। बट वो जो है कवर अप करने के लिए था, अपने गंदे बालों को छुपाने के लिए। क्योंकि एक बार मैंने देखा था कि जनाब जो है क्लिप जो है एडिट करना भूल गए थे, जहाँ पे टाटू के बाल जो है वो दिख रहे थे, बहुत ही खड़े खड़े से बाल थे, एकदम वो करली से खड़े से और बीच में से करली हो गए थे। तो टाटू जी जो है अब तो खाली ये हिजाब कर रही है, वो जनता को प्लीज़ करने के लिए खुद का जो है लुक ख़राब ना दिखे इस वजह से हिजाब करती है। अब ये खुद भी थक गई है ये नाटक करते करते हिजाबी वाला, ये इसने गिव अप कर दिया कि भाड़ में जाओ, जिसको जो सोचना है सोचो भाई, मैं तो ऐसी ही रहूँगी, मैं अभी मेरे से जितना करना था उतना हो गया, अब मैं नहीं करूँगी, तुम लोग चाहे जो सोचना हो सोचो। तो आपको है ना वीडियो डिलीट कर देना चाहिए और आपको उस लड़कियों को सॉरी बोलना चाहिए जिनको आपने नीचे दिखाया था कि बाकी ऐसी होती, बाकी वैसी होती, बाकी का तो पता नहीं, लेकिन आप बहुत घटिया हो जो दूसरों को ऐसा डिग्रेड करके वैसे वाला वीडियोस बनाती हो, ठीक है। अच्छा जी, वो क्या बोल रही थी कि फ्रेंड्स आप लोग बहुत कहते हो कमेंट में कि सबा को कुकिंग नहीं आती है, उसको हेल्प की ज़रूरत पड़ती है। तो हाँ, ये मैं बात जो हूँ खुद एक्सेप्ट कर रही हूँ कि मुझे कुकिंग नहीं आती है। आप सबको क्या लगता है कि आप ऐसे कमेंट लिखकर आपको ऐसा लगता है कि आपने एक बहुत अच्छी बात कर दी, बहुत अच्छा काम कर दिया? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं तो प्राउडली बोल रही हूँ कि मुझे कुकिंग नहीं आती है। अच्छा जी, एक थर्टी फोर समथिंग लड़की जो है वो प्राउडली बोल रही है कि मुझे कुकिंग नहीं आती है, मुझे ज़रूरत पड़ती है और ये मैं प्राउडली जो है बता रही हूँ। ये कोई प्राउड करने वाली चीज़ नहीं होती है। कुकिंग तो एक बेसिक स्किल है जो कि हर किसी को आनी चाहिए। तो ये कोई प्राउडली बताने वाली चीज़ नहीं है। आप बारह साल की या चौदह साल की बच्ची होती तो समझ सकते थे कि भी ठीक है, आप प्राउडली बताओ या जो भी करो। प्राउडली तो खैर तो भी बताने वाली बात नहीं है, अगर घर पे कोई नहीं है और बच्ची जो है खुद से खाना पका के है तो बुरी बात नहीं है। तो ये कोई प्राउडली बताने वाली चीज़ नहीं है पहली बात। और दूसरा ये एक ऐसा इन्फ्लुएंस है कि चौंतीस साल की महिला ये बोल रही है कि मैं तो प्राउडली बोल रही हूँ कि मुझे हेल्प की ज़रूरत पड़ती है। भाई कितने ही लोग हो तुम जिसमें तुम्हें लोगों को ज़रूरत पड़ती है, हेल्प की ज़रूरत पड़ती है, कुछ भी दो लोग हो तुम, वहाँ पे भी जो है तुम्हारी खाला बनाती रहती है, अम्मी बनाती रहती है, और यहाँ यहाँ पे ये रुखसाना बाजी जो है वो खाना बनाती है। तो इतनी ज़्यादा हेल्प लगती है क्या दो लोगों के खाने बनाने में? और ये जो कुकिंग करने का ढोंग करती है ना, वहाँ पे असली कुकिंग अम्मी के यहाँ पे होती है, खाना वही का वो खाते हैं, और यहाँ पे असली कुकिंग नीचे करती है वो जो उनकी हाउस हेल्पर है वो। तो ये कोई असली कुकिंग करती नहीं है। सोचो इमली की चटनी पूरी रात बनाती है, इंसान होता है सुबह बना देता है, या तो इमली को भिगो कर उसकी चटनी बनानी रहती है, ये जो है इमली को उबाल रही है, पता नहीं क्या क्या कर रही है, और पूरी रात निकाल देती है इमली की चटनी बनाने में। देख रहे हो, मतलब ये सिंपल सी रेसिपी जो है गूगल पे सर्च करके या तो यूट्यूब पर देख कर नहीं बना सकती थी, अपना ही दिमाग लगाना है, और अपना दिमाग खैर है ही नहीं तो कितना ही लगेगा। तो ये रोना धोना रोना और बोलना कि मुझे फ़र्क नहीं पड़ता ये सब बातों से। गुटकू बोलते हैं कि ढीठ हो गई है, हाँ ये बात तो है, ढीठ तो हो गई है, बेशरम भी हो गई है। अच्छा इसको ये सब कमेंट नहीं दिखते होंगे जहाँ पर उसको हिजाब के लिए लताड़ते हैं लोग। आ, देखो जैसे मैडम को लताड़ा था ना बहुत चीज़ों के लिए, अब इसकी बारी है, इसको खूब लताड़ो कॉमेंट सेक्शन में कि भालू अपी आप तो ये कहती थी कि हिजाब आपकी फैशन के लिए नहीं होता, आप तो फैशनिस्टा बन गई। अच्छा ये विक्टिम कार्ड प्ले करना कोई इससे सीखे, उस टाइम पे ये क्या विक्टिम कार्ड प्ले करी थी पता है कि फ्रेंड्स हमारे साथ तो बहुत सारे लोग कोलैबोरेशन भी नहीं करते थे क्योंकि हम हिजाब पहनते थे ना इसीलिए, लेकिन ठीक है कोई बात नहीं, कोई इशू नहीं, हमने भी सोचा कि ठीक है देखो अगर हमें अपना ये कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़े तो हम नहीं करेंगे। अब तो जो है अपनी कोनियाँ साफ कर करके दिखाती है, साबुन बेचना रहते तो। तो ये इसको भालू appi को भी लताड़ की सख्त ज़रूरत है। जैसे मैडम देखो शांत पड़ गई अभी <laughs> घबरा के घबराहट के मारे कि भाई लोग क्वेश्चन पूछते जैसे अपलोड करती है कि मैडम ये क्यों नहीं करती वो नहीं करती, इसीलिए मैडम ने ना ब्लॉग अपलोड करने ही बंद कर दिया पंद्रह बीस दिन से। तो अब इसकी भालू appi की बारी है, भालू appi को खूब लताड़ो कि भालू appi आप तो ऐसा बोलती थी तो अब आप ऐसा क्यों कर रही हो। अच्छा जी, और ये बोलती कि मुझे कुछ कमेंट से फ़र्क नहीं पड़ता। अगर जिसको फ़र्क नहीं पड़ता ना कुछ किसी भी चीज़ से, वो इंसान कभी मेंशन भी नहीं करता कि भाई ऐसा ऐसा हो रहा है, ऐसा ऐसा नहीं हो रहा है। हाँ शुरू में अगर इंसान को बुरा लगा और उसने बोल दिया, रिएक्ट कर दिया, ठीक है, इसने भी बहुत बार किया है, तो अगर उसको फ़र्क नहीं पड़ता तो मेंशन नहीं करती, चाहे उसके बारे में कुछ भी बोले, आड़ा टेढ़ा टेढ़ा मेढ़ा जो भी बोले, वो इंसान रिएक्ट नहीं करता जिसको फ़र्क नहीं पड़ता। तो इसको फ़र्क तो बड़ा पड़ रहा है भाई।
अच्छा उस जिस कमेंट में वो विक्टिम देखे ऐसा ही उसको जो है कमेंट दिखता है। कब से कमेंट आ रहा है कि आपकी लव स्टोरी शेयर करो, वो नहीं दिख रहा है तुम्हें? कब से तुम्हें एक कमेंट हमारी जो है <laughs> हनी बिस कर रही है कि 24 घंटे का चैलेंज करो अपने घर पे टिकने का, वो नहीं दिख रहा है तुम्हें? कब से तुम्हें एक कमेंट आ रहा है कि कौन चाहते गुटखा अपने गुटखे का गिव अवे कर दे, उस पर तुम्हें नहीं आया क्योंकि उसमें गुटखा बुरा दिखेगा, है ना? वैसे एक वो जो वीडियो आया था ना, गुटखा ने दिया हेटर को जवाब, सनी ने दिया हेटर्स को जवाब, हाँ हूँ मैं गुटखा किंग, तो इसने भी एक्सेप्ट कर लिया कि हाँ हूँ मैं डीट, हाँ हूँ मैं कामचोर। सही है इसका भलू पिका भी। अच्छा जी, इसकी किसी सब्सक्राइबर ने ना, मैं कमेंट चेक करती हूँ जैसे कि मैं ब्लॉग देती हूँ तब, तो मैंने एक कमेंट देखा था कि इसके एक सब्सक्राइबर ने लिखा था कि आपकी सास कितनी बुरी है, आपको अकेले अकेले खाना बनाने के लिए भेज दी और आपकी हेल्प भी नहीं कर रही। देखो भाई, इसकी कुकिंग कब शुरू होती है? सबसे पहले तो इसको कंटेंट चाहिए रहता है, कुकिंग मतलब कंटेंट। दूसरा, ये आधी रात में कुकिंग करती है, इसने अलग किचन क्यों बनवाए, नौटंक क्यों के लिए? अब वहाँ पे अगर नीचे ये कुकिंग करेगी तो बुजुर्ग महिला, ये भी तो देखो कौन, मतलब क्या ही आईक्यू लेवल है उनके सब्सक्राइबर का। तो भाई वो बुजुर्ग महिला है, वो आधी रात को थोड़ी आएगी इसको हेल्प करा। अब इसका तो भाई कुछ ना टाइम ना ढंग ना ठिकाना कुछ नहीं है, ये कभी भी कुछ भी कर सकती है ना। दिन में तो भाई एडिटिंग करनी रहती है और रात में इसको कुकिंग करने की जो है तलब निकलती है, क्योंकि अब ब्लॉग बनाना है कैसे भी करके, है ना। भाभी को कंपटीशन देना है, फुल तो एक दूसरे को कॉपी पेस्ट करती रहती है दोनों, तो भाभी की तरह कुक भी तो दिखना है। और फराह ने जैसे बोला था ना कि आप कुकिंग करती हो ना, तब से ये मैं देख रही हूँ लगातार कुकिंग वीडियोस अपलोड करती है। प्लस इसकी जो पड़ोसन सहेली है, वो जो सुटारा जो है, जो सुटारा जो है सेम उसकी तरह भी रेसिपी वीडियोस अपलोड करने हैं। लेकिन मैं ये सोचती हूँ कि कहीं सुटारा की तरह जब इसके व्यूज़ डाउन हो जाए और वो ना ले आए, जैसे उसने करा था कि हस्बैंड की भारत में मैंने किया मेकअप, भालू अब भी कुछ भी कर सकती है भाई, तो ऐसा ना हो कहीं। वो सुटारा और वो जो है बेस्ट फ्रेंड है। सबसे पहले तो इतनी शेडी लेडी के साथ कौन दोस्ती रखता है। देखो मैं किसी को चरित्र का यहाँ प्रमाण पत्र नहीं देने बैठी हूँ, जो भी वही होगा कुछ भाई किसी औरत पे मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि ऐसा से इसने इसका चरित्र नहीं, वो नहीं, मैं शेडी उसको इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि कोई भी लेडी अगर उसका पति शादी करता है तो वो ऐसा नहीं दिखाती कि भाई वो बारात जा रही मैं मेकअप कर रही हूँ फिर गाना बजता है। कौन ऐसा करता है भाई? वही करता है ना जिसने उसको पता था कि कौन फेमस है। जैसे दो बीवी वाला एक यूट्यूबर है तो उसको भी पता चल गया कि दो पत्नियों वाला कोई नहीं है अभी भी, तो वो स्कोप है वहाँ पे बहुत ज़्यादा। और ये बहुत ज़्यादा माहिर थी क्योंकि वीडियोज़ वो बनाती थी, एल्गोरिदम को उसने समझ लिया था कि भाई एल्गोरिदम कैसे वर्क करता है, तो इसने जो है आपदा को अवसर में बदलने का सोचा और फ़ायदा उठा लिया। और टाटू दोस्त है ऐसी लेडी की, क्योंकि टाटू ने खुद ने आपदा को अवसर में बदला हुआ है पास्ट में। भाई भाभी को जब लताड़ा जा रहा था तब टाटू एकदम मियाँ की मिन्नी बन गई थी, कभी भी भाभी के डिफेंस में आके एक वर्ड नहीं बोला था, तो डिफेंस में आके तो टाटू भी सेम ही है, चोर चोर मुसरे भाई होते हैं। अगर किसी का दिल चुराना चोरी है या चोर बोला जाता है तो हाँ है हम चोर, हमने अपने गुटकू का दिल चुराया है, तो अगर ऐसा है तो ही हम चोर है, बाकी हमने कुछ भी चोरी नहीं किया है। भाभी अपनी मर्जी से व्लॉग में आती थी, आपने तो देखा ही होगा मेरी शादी में सबको कैसे किसमें खाना खिलाया था, टूटे हुए टेबल में मुझे ताना मारा जाता है आज भी।
तो आप ये सब कैसे बोल सकते हो? हम हमारे गुटकू के जो है वेलकम में किसी ने कुछ नहीं किया था। भाई आए थे तो ढोल नगाड़े बज रहे थे, जबकि भाई भाभी ने खुद ने सब वसूल लिया था और व्लॉग डाल डाल कर, कंटेंट डाल डाल कर। और दूसरे दिन भाई क्या बोल रहे थे कि रसगुल्ले की याद में बह गया कैफे, ब्रांड प्रमोशन कर रहे थे भाई, साफ साफ पैसा मिला था अच्छा वाला मेरी शादी के दम पे, क्योंकि व्यूज़ आ रहे थे, रेलिवेंट थे, इसीलिए उनको बुलाया गया था। और भैया नाम दे दिया मेरा कि सबा नहीं है तो सबा की याद में मैं यहीं पे चला गया। शर्म करो भाई, डरो तुम, आप झूठ बोल रहे थे। आपने अपना जो है मेरी शादी का पूरा खर्चा जो है वसूल लिया था ब्लॉग के थ्रू, प्रमोशन के थ्रू। क्यों इतना झूठ बोलते हो और बोलते हो बाप बनते हो, शर्म आनी चाहिए। और जब मैं आई, जब आई मैं अपने ससुराल से पहली बार मायके, कोई भी मुझे रिसीव करने नहीं आया था। अगर इतनी याद आती तो कोई तो आता ना। तो ऐसा था फ्रेंड्स, पता नहीं हमें क्यों गलत समझा जाता है। अब क्यों हमारे साथ ऐसा करते हो? हमारे पास तो देखो हम कुछ भी बैकअप नहीं है, हम अकेले ही कमाने वाले हैं। ऐसा मत करो, हमारा पति बेरोजगार है, ऐसा मत किया करो। टाटू। अच्छा जी, एक बात जो है मुझे प्रॉब्लमेटिक लगी कि देखो इसने मॉर्निंग में ऐसा दिखाया था, जब लास्ट ब्लॉग में देखा था मैंने कि वो लोग बाहर में खुद के आंगन में अफ्तारी कर रहे थे। ठीक है, वो तुम्हारी पर्सनल प्रॉपर्टी है, तुम्हें अगर हाइजीन इशू नहीं है तुम जो भी करो, बट रेलवे तो जो है वो पब्लिक प्रॉपर्टी है, गवर्नमेंट की जो है प्रॉपर्टी है, तो वहाँ पे ये सब करना तो सही बात नहीं है ना, क्योंकि आपसे इन्फ्लुएंस होकर और लोग भी करेंगे, जो कि अच्छी बात नहीं है, गंदगी फैलेगी वहाँ पर। तो ये सब ये सब चीज़ें कौन अपने ब्लॉग में दिखाता है और ऐसी चीज़ें करता कौन है भाई? जगह की कमी है जो आप पब्लिक जो है प्रॉपर्टी पे ये सब कर रहे हो, मतलब हद होती है। ऐसा कौन इन्फ्लुएंस करता है और दिखाता भी कि फ्रेंड हमें यहाँ पे जाकर वो कर रहे हैं फ्रेंड, ये सब नहीं करना चाहिए भाई, सुधर जाओ थोड़ा थोड़ा। अच्छा जी, एक और बात जो कि मुझे प्रॉब्लमेटिक लगी, मैंने देखा कि उनके जो ड्राइवर भैया है, वो जो मुंबई में ड्राइवर का जो है काम करते हैं उनके यहाँ पे, वो ड्राइवर अंकल भी जो है वहीं पे थे, क्योंकि वो फॉर्च्यूनर लाए थे, है ना, तो वहीं पे है, उनको नहीं जाने दिया कि भाई आप जाओ अभी काम हो गया तो। तो रसगुल्ली का ऐसा है कि अगर वो अपनी मम्मी के साथ ईद नहीं मना पाएगी, अपनी अम्मी के साथ, तो कोई भी अपनी फैमिली के साथ ईद नहीं मनाएगा, है ना। ना उसने रिजा रिहान को अपनी माँ के साथ जो ईद मनाने दिया उसको भी ले आई, ना शर्मिली जी को अपनी माँ के साथ ईद मनाने दिया। मतलब बुढ़ी औरत को भाई कितना तुम लोग ट्रैवल करवाते हो। ठीक है, तुम अपनी खाला को ले आई जलन के मारी, जो भी है कि तुम्हें जाना होता है उससे मिलने के बहाने तो ले आई, ठीक है, लेकिन वो बुढ़ी महिला को कितना तुम ट्रैवल, उनकी ज़रा सेहत का भी ध्यान दो भाई, शर्म आनी चाहिए। खुद की सहूलियत के लिए लोगों को परेशान करते हो, ड्राइवर को भी बेचारे को, वो जो ड्राइवर अंकल है उनको भी कि भाई चाहे अगर मालकिन यहाँ पे है तो वो कैसे अपने परिवार के साथ ईद मना पाएंगे। फ्रेंड्स ऐसी बात नहीं है। अब देखिए हम जब जाएंगे मुंबई तो सब लोग होंगे, हमारी जो है बाजा खाला उनको भी जब हम मौदाहा टू मुंबई वाया भोपाल होके जाएंगे तो उनको भी लेकर जाना होता है ना फ्रेंड्सू, तो उनको भी लेकर आएंगे, तो जगह तो चाहिए ना फ्रेंड्स, इसलिए हम जो है कार से जाएंगे। फिर जो है ये धमीर भैया को, गुटकू को और सारे मर्दों को जो है हम जाने देंगे और हम सब जो है ट्रेन में आएंगे। नहीं लेकिन फ्रेंड्सू हमको तो घबराहट होती है, आपको तो पता ही है कि हम अकेले कुछ नहीं कर सकते हैं, व्लॉगिंग से पहले कर लेते थे, अब नहीं कर पाते। तो फ्रेंड्सू गुड़ को तो हम हमारे साथ ही जाएंगे, अम्मा को शायद भेज दे। सालो मैं कार में बैठने में ना अच्छा लगे बेटा, तो दे दे तो दे दे, लेकिन मैं, मैं उल्टी हो, मुझे चक्कर आए बेटा, तो दे दे। मैं, मैं नाती बड़ी अच्छी है, मैं बड़ नाती बड़ी, मैं, मैं काम करे, देखो लाइट लगा दी, ये लगा दिया, तो बेड लगा दिया, मैं नाती को दे दे, तब बेटी को जो भेज दे बेटा, मैं अटैची दे दे, अटैची मैं चाहे बेटा, पाव भाजी अटैची। अरे चुप कर जाओ अम्मा, क्या बोलती रहती है यार अम्मा, आप सबको पता चलने लगा है कि आप स्क्रिप्टेड करती हो, मत किया करो ये सब। और क्या बार बार ये करती रहती हो, मैं याद दिलाती रहती हूँ दे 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 करके, आपकी दुआ कहीं और लगी है। तो बेटा तुम्हारा भाई तो है, दुआ लगी तो मैं, हम उसकी बात नहीं कर रहे, हम तो भाई क्या सोच के क्या झूठ बोले, और वो मोदा हमें जिसको हुआ उसकी बात कर रहे हैं कि हम इतने जेलस हैं कि हम अपने भाई के यहाँ पे जलेंगे। कुछ भी अम्मा आग लगवाती हो, एक तो आग ऑलरेडी लगवा रखी हो ये सब शेयर करके, या अपने आप को अम्मी ने टॉप सीक्रेट शेयर किया था, क्यों कर दिया? बेटा बुढ़ापे में हो जाता बेटा, तो हाँ, हम दे दिए, हम दो, दो प्लेट पाव भाजी दे, फिर हम, हम पूछने लगे क्या करेंगे, हम भी बोल दिए कि इतनी बड़ी हो, अब क्या करें बेटा, हो गया। बहुत बहुत अब जो अम्मा ये सब लालच के मारे कर देती हो, कल को आप हमारा भी कुछ रिवील कर सकती हो, दो प्लेट पाव भाजी दिलाए तो अब हम आप, आप कैसे विश्वास करें? बे, बेटा देखो जहर की बात हमने ना फैलाई, लेकिन हम तो जहर की बात ही नहीं कर रहे। टाटू आप ही हो, आप ये सब चीज के करता धरता हो भाई, बिल्कुल ठीक, ठीक कहते हैं कि आपके पेट में बात नहीं टिकती। टाटू अम्मा अरे क्यों नालायक कहीं की चले गए, देख रहे हो कारी सुट्टो की बेटी सिट्टो जैसी एकदम है नालायक। हाँ, अम्मा को दिल, दिल दुखा के चली कि पाव भाजी नहीं दिलाई, अब हम हमें दुआ पा-, वापस ले लेते, हम तो ऐसा ही करते हैं। अच्छा जी, जनाब ने ना कमेंट पढ़ लिए थे जहाँ पर सब लोग बोल रहे थे कि भाई आपने ईद नहीं भेजी अपनी, अ, ईदी नहीं भेजी अपनी बहन को, जबकि उसकी पहली ईद है अपने ससुराल में, आपने कुछ भी सामान नहीं भेजा। या तो ये टाटू जो है उसकी खुद की दिमाग की नहीं पजे कि गुटखा किंग जो है ना बहुत सारा सामान लेकर अपनी बहन को देने जा रहा था कि मैं जो हूँ बाजी के घर जा रहा हूँ ये सब सामान पहुँचाने। तो फिर उसके बाद कट आता है, सीधा हमें दिखाया जाता है कि टाटू के भाई ने बहुत सारी ईदी भेजी है। अब ये ईदी जो है ये टाटू ने खुद ने अपने मामा को जो है बोलकर मंगवाई है कि जनाब ने जो है शायद से खाला को फ़ोन करके बताया होगा कि मैं पैसा दे दूंगा, आप ये सब सामान खरीद के दे दो ताकि लोगों को पता चले कि भाई ईदी भेजी है। क्यों भाई मैडम जी क्या हुआ, आपकी गुड़िया रानी जो है आप तो बहुत रो रही थी जब विदा कर रही थी, तब थोड़ा टाइम लगेगा, लगता है वो टाइम हो गया है, भूल गई हो बिटिया रानी को। और जनाब बाप का फ़र्ज़ निभाया है मैंने, बाप का फ़र्ज़, बाप का फ़र्ज़ क्या होता है पता भी है? बाप अपनी पूरी ज़िंदगी की पूंजी लुटा देता है अपनी बेटी की शादी में। आपने तो मौका नहीं छोड़ा था इसकी शादी में, पू-, दोनों पति पत्नी ने, ठीक है आपकी पत्नी तो प्रेग्नेंट भी थी, उसको तो हम बेनिफिट ऑफ डाउट दे सकते हैं कि उसने बहुत भाई भागा दौड़ी की थी, अब जैसा रिजल्ट आया वैसा, लेकिन भागा दौड़ी उसने की थी, लेकिन वो भी कुछ कम नौटंकी नहीं थे। तुम दोनों नौटंकी नौटंका ने ए टू जेड जो है कंटेंट छाप मारा था और ब्रांड प्रमोशन भी किए थे। उसके बाद भी, शादी के बाद भी बहन का नाम ले लेकर जो है खूब जो है नोट छापे थे। तो ये बाप का फ़र्ज़ नहीं होता है जहाँ पर जितना आप लगाओ उससे ज़्यादा कमा लो, कमाने के दानत से कि भाई मेरे vlogs जाए पहले ताकि मुझे व्यूज़ आए, पैसा आ जाए, है ना? और ब्रांड प्रमोशन से भी तगड़ा कमाओ। केटरर्स भी जो थे वो भी तुम लोगों को फ्री में मिल गए, डेकोरेशन वाले भी फ्री में मिल गए, ए टू जेड चीज़ें मुफ्त में थी। तो बाप का फ़र्ज़ निभाया कैसे मुझे समझ नहीं आया। और ये जो इसकी ईदी थी ना, उसका लटका हुआ मुँह भी उस बात का सबूत था कि भाई उसको ईदी वगैरह मिली नहीं है, ये जनाब ने खाला को फिर बोल दिया कि दे दो, वरना वो लोग ना अभी उस मोड में चले गए थे कि अब हमें कुछ लेना देना नहीं है, वो जो नैरेटिव था वो हो गया, अब तो हमारा खुद का परिवार है, हम कुछ लेना देना नहीं है। लेकिन भाई तुम्हारी इकलौती बहन है और तुम तो बड़ा बेस्ट भाई, बाप का फ़र्ज़ निभाया। बाप ऐसे नहीं होते, त्योहार पे तो अपनी बेटियों को बहुत सारा सामान देते बाप, है ना? तो बेचारी को ऐसा, मुझे तो सच में दया आई उस पर कि वो जो वो जो ज़रूरतमंद नहीं होते जिसको राशन देते, जैसे गरीब को खैरात नहीं मिलती उस टाइप का लग रहा था पूरा। अब बेचारी टाटू, जिस हिसाब से जितना टाटू ने वो बेबी रूह के लिए किया था, उसकी ईदी प्रॉपर उसको दी थी, एकदम प्रॉपर पैकिंग किया था, सब चीज़ें करी थी, उस हिसाब से तो भाई <laughs> थोड़ा तो अच्छा डिजर्व करती थी ट्रीटमेंट वो जनाब और मैडम की तरफ से। लेकिन जितना ये शेयर करती रहती अपने भाई भाभी को, उस हिसाब से तो तुम्हें ठीक ही मिला, नहले पे दहला ही है, सही हुआ। कितना बुरा लगता है ना, तो तुम्हारी भाभी को कितना बुरा लगता होगा जब उसको शेयर करती रहती हूँ कि ऐसा नहीं था वैसा नहीं। भाभी ने बोला ले बोलती रहे, ज़िंदगी भर बोलती रहे, जान नहीं करती, अब तो करती ही नहीं हूँ, क्योंकि करके भी बुरा ही दिखना है तो करना ही नहीं, क्यों क्यों अपना खर्चा करना। पाँच हज़ार चार हज़ार में निपटा दिए भाई भाभी ने, अगर देते तो फिर ब्रांडेड सामान देना पड़ता था, है ना, तो उन्होंने निपटा दिया कम में। अच्छा जी, ये जो जनाब और मैडम है, मुझे लगता है ये जानबूझकर टाटू को जलील करवाना चाहते हैं अपने ससुराल वालों के सामने। शादी में भी आपने देखा होगा तो आधी बारात भूखी गई थी, आधी बारात भूखी गई थी, क्योंकि जनाब को तो मुफ्त में सब मिल रहा था कैटरिंग का। मुझे लगता है कि या तो भाई वो कुछ प्रमोशन वाला सीन था, या तो उसको फिफ्टी फिफ्टी वाला कुछ सीन था कि फिफ्टी परसेंट ही पे किया था, जिस वजह से खाना एकदम कम पड़ गया था, आधे बाराती भूखे गए थे। फिर टूटे हुए टेबल और जो स्टील की रकाबी होती है उसमें खाना खिलाया था पूरे बारात। तो ऐसा लग रहा है जनाब और मैडम टाटू को जलील करना चाह रहे हैं उसके ससुराल वालों के सामने। अच्छा जी, और इतना ईदी देने का वो मन था उनका जनाब और मैडम का, तो वो जब टाटू आ रही थी मुंबई में तब कार भी तो आ रही थी, कार से भी आ सकता था सामान। वो स्पेशली जो है फॉर्चूनर आई थी भाई, इतनी बड़ी गाड़ी है ना, उसमें तो सामान आ जाता था अच्छे से। लेकिन जनाब मैडम अब निपटाने पे तुले, वो भी शर्मिली जी ना ताना वाना दिया होगा तब जाके, क्योंकि शर्मिली जी का अगर आप देखोगे ना जनाब के ब्लॉग में, मैंने कल ही देखा उनका ब्लॉग, तो वहाँ पे शर्मिली जी के चेहरे पे ना तो कोई खुशी है और ऐसा लग रहा है कि वो बहुत रोई है। किसी भी माँ को बुरा लगेगा कि भाई है ना, अभी त्योहार रहता है ना, ठीक है नालायक है, लेकिन बहन बेटियों को तो दिया जाता है भाई। अच्छा जी, गुटको जो है अपने दोस्तों के साथ कहीं जाने का बोल रहा होता है कि भाई मैं जो हूँ अपने दोस्तों के साथ जा रहा हूँ बाहर, तो टाटू का मुंह लटक जाता है और वो रोने भी लगती है कि ठीक है अब जाने वाले को कौन रोक सकता है, अब जाओ आपको कौन ही रोक सकता है। तो फिर गुटकू जो है वो चला जाता है और टाटू जो है वो अपनी हाउस हेल्पर के साथ वो खाना खाने बैठ जाती है। मतलब वो उनके काम वाली होती है ना, जो बाजी है और कोई शायद बर्तन वर्तन घसने वाली दूसरे जो आंटी थे, उनके साथ खाना खाने बैठती थी। ना उनकी सास थी, ना कोई उनके इन लॉज में से कोई भी नहीं था। शायद से उन लोगों को कहीं पे इनवाइट किया गया था और टाटू को नहीं किया गया था। देखो ये होता है कि पैसा आ जाता है, पैसे से आप बहुत कुछ खरीद सकते हो, लेकिन वो जो एक वो होता है भाई, रुतबा नहीं खरीद सकते हो। तो शायद से टाटू को कोई इनवाइट करना नहीं बेहतर समझता है, क्योंकि व्लॉग बनाने लगती है, कैमरा लेकर जाती है तो व्लॉग और बहुत सारे लोगों के भाई ऐसी होती है प्राइवेसी इश्यूज, तो वो नहीं कैप्चर होना चाहते, तो इस वजह से टाटू को नहीं बुलाते हैं, या तो कोई और भी रीज़न होगा, फेमस है टाटू जी। अच्छा जी, लेकिन बुरा तो लग रहा था वो सब दिखने में कि भाई वो जो है <laughs> इस, उसकी ऐसी हालत हो गई है, हंसी नहीं, मजाक की बात नहीं कि भाई उसको अपनी जो हाउस हेल्पर्स है उनके साथ बैठ कर ये सब करना पड़ रहा है, कोई भी अपना नहीं है, ना उसका पति ना उसकी सास ना कोई, तो बुरा तो लग रहा था वो दिखने में, ठीक है। लेकिन टाटू का अपना कर्मा है भाई, ज़बरदस्ती अगर वो करोगे तो फिर वही कोई भाव नहीं देता है, तुम चाहे कितना भी दिला दो, टाटू को लगता है कि सामान खरीद कर वो सब जो है सबको खुश कर देगी, तुम खुद खुश हुई, तुम्हारी भाभी ने कितना कितना किया सामान दिलवाया तो भी तुम शेडी करती हो, तो वो भी फिर तुम्हारे साथ सेम चीज़ें हो गई, जो करोगे वो भुगतोगे, वही बात। अच्छा जी, एक बात मुझे समझ नहीं आई, ये पाकिस्तानी चूड़िया, पाकिस्तानी वो, पाकिस्तानी वो, ये क्या होता है भाई? पाकिस्तानी चूड़िया नहीं, वो शायद से पहले वो डिज़ाइन वगैरह वहाँ पे बनती होगी, लेकिन ये मेड इन इंडिया चूड़िया होती है ना कि पाकिस्तान की चूड़िया होती है। तो ये टाटू पता नहीं ये जानबूझकर क्यों मेंशन कर रही थी दो तीन बार, और पूरी दुनिया जो है ना लगी है इंडियन ऑडियंस को रिझाने में कि उनका अटेंशन मिले, क्योंकि डेढ़ डेढ़ सौ करोड़ है हम लोग हैं, उसमें से भी इंटरनेट यूज़र तो कितने सारे हैं, जिस वजह से बाकी लोग हमारा अटेंशन चाहते हैं, और ये जो है टाटू ये अलग ही इन लोगों का अलग ही सीन चलता रहता है, पता नहीं क्यों। और इस पॉइंट पे ना ये जो नल्ला नल्ली और अगर टाटू को देखा जाए ना तो टाटू के ब्लॉग फिर भी देखने लायक होते, वो दोनों तो महा बोरिंग है भाई। जनाब और मैडम के ब्लॉग में कुछ नहीं होता। <laughs> रावण लाफी का की ऐसी भयानक हंसी और जनाब का और सब ठीक और तारीफ है, कुछ बना दो जानबूझ के एक तो फिर वो जनाब भी दिखाएंगे मैडम भी दिखाएंगे। जनाब के जो व्लॉग है ना उसमें रिएक्शन वीडियो रहते, तो उनसे तो ये टाटू के व्लॉग सही ही रहते हैं। चलिए जी, फिलहाल के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट पॉडकास्ट में, अपना ध्यान रखें, बाय बाय।